नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों में होंठ फटने की शिकायतें शुरू हो जाती हैं। यह मौसम में चलने वाली ठंडी हवाओं के कारण त्वचा के शुष्क हो जाने के कारण होता है, इसलिए आपको खास तौर पर लिप केयर करनी चाहिए, क्योंकि होंठ बहुत नाजुक पार्ट होता है और रूखे होने के कारण इसमें ब्लड आने का भी खतरा बन जाता है। बहुत से लोग तो जीभ से बार-बार इसे गीला रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसे में ये समस्या और बढ़ जाती है और होंठ कई अधिक मात्रा में फटने लगते हैं। इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि अपने होठों को कैसे आप सुरक्षित रख सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कुछ टिप्स हैं जो कि आपके हेल्थ केयर और डेली लाइफ रूटीन में बेहद काम आ सकती हैं। बदलते मौसम के साथ स्किन में कई तरह की परेशानियां आने लगती है। इसमें खासकर होठों में ज़्यादा परेशानी होने लगती है। आपको अपने लिप की केयर करना ज़रूरी हो जाता है। जब से ज़्यादा रूखे हो जाए तो आप इसकी और केयर करते हैं, लेकिन इसके लिए आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको बताएंगे घर पे ही कुछ सरल नुस्खे जो आपके बेहद काम आ सकते हैं। पहला, होठों का ख्याल रखने के लिए आपको लिप स्क्रब लगाना चाहिए। इसके अलावा थोड़ी सी ब्राउन शुगर मिलाकर स्क्रब को होठों पर लगाएं। ऐसा करने से आपके होठ की डेड स्किन भी हट जाएगी। दूसरा, ऐसा माना जाता है कि देसी घी होठों के लिए रामबाण इलाज होता है। रात के समय जब आप सोएं तो सोने से पहले अपने होठों पर देसी घी से 10 से 20 सेकंड तक मसाज कर लें। तीसरा, होठों को हेल्दी बनाने के लिए उस पर वैसलीन या कुछ मॉइस्चराइजर क्रीम लगाते रहें। साथ ही अच्छी क्वालिटी का आप लिप बाम भी इस्तेमाल ले सकते हैं। चौथा, नारियल के तेल में भी कुछ बूंदे जैतून के तेल का मिलाएं और होठों पर इनकी कम से कम 20 मिनट तक रखने दें। पांचवा, ऐसा कहा जाता है कि नहाते समय आप अपनी नाभि में सरसों का तेल लगाएं, इससे आपके होंठ मॉइस्चराइज रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।